नमस्कार दोस्तों, सभी का स्वागत है Chartmojo के नए वीडियो में और आप सभी को रामनवमी की हार्दिक शुभकामनाएं। आगे जाके हम ने एक जो स्पेशल ऑफर चलाया है आज के दिन, वो भी मैं आपसे डिस्कस करूंगा। अभी बात करते हैं निफ्टी के फॉल के बारे में। अभी निफ्टी के अंदर ये जो फॉल आपको आता हुआ दिखाई दे रहा है, ये राइजिंग वेज का ब्रेकडाउन है और राइजिंग वेज का ये जो ब्रेकडाउन मिला है, इसके लेवल लगभग हमें दिखाई दे रहे हैं आते हुए। अब ये लेवल तो आ गए, नेक्स्ट क्या हो सकता है दोस्तों, तो इसके लेवल यहां से हम गिनेंगे तो ये आ चुके हैं। अब इसके अंदर नेक्स्ट एक रिवर्सल की अपॉर्चुनिटी दिख रही है। अब रिवर्सल ऐसा क्यों लग रहा है? आ, क्योंकि डाउ ने होल्ड किया है। अगर मैं आपको डाउ का चार्ट बताऊं तो यहाँ पे एक डाउ होल्ड करने में सक्सेसफुल लग रहा है कि इसने अपना जो प्रीवियस रेजिस्टेंस है उसके आसपास ये होल्ड कर रहा है, तो यहां से एक रिवर्सल जनरेट हो सकता है। सेकंड, मैं अगर बात करूं ब्रेंट की, तो ब्रेंट ने एक हमें ब्रेकडाउन दिया है और इस ब्रेकडाउन के अंदर कुछ टाइम पहले ये 88 का इंपॉर्टेंट लेवल 88.25, 88.4 का जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट था उसको ब्रीच कर दिया है। अब यहां से एक सिग्नल मिल रहा है कि कोई फर्दर डेवलपमेंट शायद नहीं देख रहा मार्केट और कुछ एस्केलेशन नहीं देख रहा आ, मार्केट, और ऐसा लग रहा है कि अब कुछ सब कुछ शांत हो जाएगा। तो मेरे हिसाब से यहां पे आ, जो मार्केट है वो कुछ अंदाज लगाने की कोशिश कर रहा है, कुछ प्रीएम करने की कोशिश कर रहा है। एक सेकंड, अगर कुछ हो जाता है फिर से, अगर कुछ हमें वॉर रिलेटेड कुछ डेवलपमेंट मिलती है तो मार्केट के अंदर फिर से थोड़ा प्रेशर देखने मिल सकता है। लेकिन अगर हमें अभी कुछ सेटअप अगर देखना है तो वो एक रिवर्सल का सेटअप मेरे हिसाब से अब देखना चाहिए। निफ्टी पे चलते हैं। अब रिवर्सल प्ले करने के लिए आप बेसिकली जो प्रीवियस डे का हाई आ रहा है निकल के 22,215, 22,215, by the way important level हमारा पहले भी था जहां पे हमें एक इंपॉर्टेंट ब्रेकआउट देखने मिला था, वही सेम लेवल वापस इंपॉर्टेंट बन गया है 22,215। इस लेवल के ऊपर जाएगा तो इमीडिएटली एक ऊपर का गैप फिल है, लगभग पचास साठ पॉइंट ऊपर आपको मिल जाएगा। 22,275 पे एक गैप फिल हो जाएगा और वो ब्रीच कर दे तो हमारा सीधा लेवल जो देख पाएंगे वो होगा इंटरडे में 22,400। ओके, तो 22,400 तक के लिए एक बार पुश करेगा, जो कि लगभग उसके प्रीवियस कैंडल का एक हाई पॉइंट है। ठीक है, तो ये लेवल है। अगर कुछ बुरी खबर निकल के आती है, हालांकि ऐसा लग नहीं रहा कुछ जिस हिसाब से ब्रेंट रिएक्ट कर रहा है, आ, बट कुछ बुरा खबर इसके अंदर कुछ निकल के आता है फिर से वॉर रिलेटेड, तो नीचे पे आ, अब ज्यादा डाउनफॉल लग नहीं रहा, फिर भी मैक्सिमम एक बाईस हजार तक का एक लास्ट गैप है, वहाँ तक एक अटेम्प्ट कर सकता है। ओके, और बाईस हजार तोड़ेगा तो फिर हम फिर से इसको रिव्यू करेंगे, लेकिन फिलहाल के लिए ऐसा लग रहा है ट्वेंटी टू थाउजेंड, बाईस हजार का ये जो लेवल है ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह काम करेगा। अब दोस्तों अगर मार्केट नीचे खुले तो मेरे हिसाब से रिवर्सल के लिए वेट करना चाहिए, लेकिन मार्केट अगर ट्वेंटी टू टू वन फाइव के ऊपर खुलेगा तो ये दो लेवल जो दिखाई दे रहे हैं इमीडिएट बेसिस पे, वहाँ तक का एक पुल बैक मिलना चाहिए। बात करते हैं बैंक निफ्टी की। बैंक निफ्टी की अगर मैं बात करूँ यहाँ पे तो एक फॉल यहाँ पे भी दिखाई दे रहा है और गैप फिल का अटेम्प्ट कर रहा था बैंक निफ्टी, लेकिन फोर्टी सेवन तीन सौ तक पहुँचा, फोर्टी सेवन डेढ़ सौ के आसपास गैप फिल था। एक्सपायरी थी, बैंक काफी साइडवेज था, उसके बदले निफ्टी आईटी ने फॉल दिखाया। और आपको पता ही है, मैंने एक वीडियो बनाया था, डेली वीडियो के टाइम पे मैंने आपको बताया था निफ्टी आईटी और निफ्टी बैंक किस हिसाब से चलते, तो निफ्टी आईटी गिर रहा था, निफ्टी बैंक को साइडवेज कर दिया, उस हिसाब से मार्केट भी ज्यादा नहीं गिरा। अब दोस्तों यहाँ पे बैंक निफ्टी भी ज्यादा से ज्यादा कहाँ तक दिख रहा है हमें, ये फोर्टी सेवन थाउजेंड तक दिखता है और इसमें ट्रिगर आपको फोर्टी सेवन तीन सौ के ब्रीच होने के बाद आएगा। तो यहाँ पे एक तीन सौ पॉइंट का प्ले है, मेरे हिसाब से इसको अवॉइड करना चाहिए। और रिवर्सल अगर आपको प्ले करना है तो आईटी पे प्ले करें, और बैंक निफ्टी पे फिलहाल मेरे को लगता है कि बैंक निफ्टी से अच्छा सेटअप थोड़ा निफ्टी पे बनेगा, मतलब आईटी काफी अब गिर चुका है और आईटी में अगर रिवर्सल आता है तो यहाँ पे हमें एक अच्छा पुल बैक देखने मिल जाएगा निफ्टी के अंदर। बैंक की अगर मैं बात करूँ तो बैंक में प्ले करना है, वैसे एच डी एफ सी बैंक अच्छा चल रहा था, पीएसयू बैंक डाउन थे, हमने देखा लास्ट ट्रेडिंग सेशन के अंदर, प्राइवेट बैंक संभाल रहे थे, लेकिन आ, मेरे हिसाब से यहाँ पे लॉन्ग अगर जाना है वापस तो सेम थियरी हम लगा सकते हैं, लेकिन यहाँ पे फोर्टी सेवन आठ सौ का मेरे हिसाब से वेट करना चाहिए, जो कि गैप के बाद वाला लेवल है, क्योंकि हमने देखा आईटी गिर रहा था तो बैंक संभाल रहे थे, लेकिन अगर आईटी बढ़ जाता है किस कारण से भी, किसी भी कारण से इन द सेंस, तो फिर यहाँ पे वापस हमें एक साइडवेज बिहेवियर देखने मिल सकता है। तो उससे अच्छा है कि फोर्टी सेवन आठ सौ का वेट करें, वो टूटेगा तो फोर्टी एट दो सौ और फोर्टी एट चार सौ का जो लेवल है जो दिखाई दे रहे हैं हमें गैप के ऊपर के, वहाँ तक एक बार पहुँच सकता है। डाउन साइड थोड़ा प्ले नहीं करना है। मिड कैप की बात करें तो ये दोनों दिन मजबूत रहा Nifty mid cap, gap down खुलने के बावजूद ग्रीन में बंद होता है मिड कैप, इसके अंदर बाइंग क्लियर दिखाई दे रही है। जब हम वीक थे तो हम बड़े-बड़े रेड कैंडल बना रहे थे मिड कैप के अंदर, आप देख सकते हैं, लेकिन अभी वीकनेस होने के बावजूद, इतनी वीक न्यूज आने के बावजूद हम गैप डाउन के बाद ग्रीन में क्लोज दे रहे हैं, बाइंग अभी भी इंटैक्ट है, तो यहाँ पे बुलिश ही रहेंगे हम। अब ओवरऑल दोस्तों बात करते हैं बॉन्ड यील्ड पे, जो कि एक अपने चैनल के रेजिस्टेंस पे पहुंच चुकी है। अब 4.75 के ऊपर फिर से एक यहाँ पे ब्रेकआउट मिलेगा। अब देखते हैं बॉन्ड यील्ड यहाँ से पूरा रिवर्सल देता है या फिर एक थोड़ा साइडवेज होके फिर अपसाइड ब्रेकआउट। तो जो मार्केट पे हम एक बार के लिए पुल बैक एक्सपेक्ट करेंगे, ना कि मतलब पुल बैक के रूप में एक रिवर्सल एक्सपेक्ट कर रहे हैं, ना कि एक पूरा वापस ब्रेकआउट हो जाए, ठीक है। तो जैसा डेवलप होगा उस हिसाब से देखेंगे, लेकिन इमीडिएट बेसिस पे आ, मेरे हिसाब से एक रिवर्सल का प्ले अच्छा लग रहा है। डॉलर इंडेक्स की बात करूं तो ये थोड़ा सा साइडवेज है और ब्रेंट आज एक ब्रेकडाउन देने की कोशिश कर रहा है, फिर से थोड़ा 88 के ऊपर पहुंचा है, लेकिन लग रहा है यहाँ पे एक डेढ़ डॉलर यहाँ पे और नीचे जा सकता है अभी। अब दोस्तों काउंटर की बात करते हैं, आज दो काउंटर डिस्कस करेंगे, ये दोनों कैश साइड के काउंटर है। सबसे पहला उषा मार्टिन हमारे रेडार पे आता है। अब उषा मार्टिन की अगर मैं बात करूं तो ये एक साइडवेज स्ट्रक्चर में फंसा हुआ है, ठीक है। अब साइडवेज स्ट्रक्चर में फंसने की वजह से यहाँ पे आ, कई मूव बनती है, लेकिन फिलहाल एक फ्लैग पैटर्न की ये फॉर्मेशन में मूव बनी है। अभी इसका ये मीनिंग है कि हमने यहाँ पे एक छोटे रेंज में कंसोलिडेशन देखा है, ठीक है, ये आपकी छोटी रेंज हो गई। और इससे पहले हमने एक बड़ी मूव आते हुए देखी, तो ये आपकी जो मूव बनी है 280 के अराउंड से 285 से 350 की ये जो मूव बनी है आपकी 70 पॉइंट की, ये वन वे बनी है। और उसके बाद बहुत थोड़ा कंसोलिडेशन है। बुरी खबर आने के बावजूद हमें इसके अंदर वॉल्यूम के साथ एक एक जो बॉडी बनी है उसमें एक कैंडल दिखाई देती है। मतलब जब मार्केट डाउन थे, गैप डाउन थे, तो कोई इसके अंदर अक्यूमुलेशन कर रहा था। अब दोस्तों आने वाले सेशन के अंदर 352 के ऊपर अगर ये जाता है तो यहाँ पे ब्रेकआउट हो जाएगा, तो 352 का लेवल इंपॉर्टेंट है। सेकेंड इंपॉर्टेंट बात क्या है दोस्तों, अगर आप इसका वीकली चार्ट देखोगे तो वहां पे आपको एक और पैटर्न बनते हुए दिखाई देगा। तो वीकली चार्ट पे असेंडिंग ट्रायंगल बन रहा है यहाँ पे सीधे, तो ये असेंडिंग ट्रायंगल का आपको एक ब्रेकआउट जरूर यहाँ पे मिलेगा और ये 382 पे आता है, तो हम 30 पॉइंट नीचे इसको एक बार प्ले करने की कोशिश करेंगे फ्लैग पैटर्न के साथ। अगर फ्लैग पैटर्न सक्सेसफुल होता है तो ये कहां तक जाएगा दोस्तों, ये जाएगा आपका लगभग 70 पॉइंट लगा लेंगे तो ऑलमोस्ट 400 तक की इसकी जर्नी लगती है। और उस जर्नी में ये अपना एक वीकली चार्ट पे बड़े पैटर्न पे ब्रेकआउट दे देगा, तो इसके अंदर मूव आने की चांसेस काफी बनेगी। तो उषा मार्टिन हमारा पहला काउंटर है।
तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अभी मैं आपको हमारी सेल के बारे में बता देता हूँ। ये दो दिन की सेल है, आज और कल तक ये चलेगी। इस पे Chartmojo डॉट कॉम पे अब अगर आप जाएंगे तो स्क्रॉल कर सकते हैं, यहाँ पे हमारे कोर्सेस दिखाई देंगे। अब इन कोर्सेस के अंदर ऑप्शन बाइंग और टेक्निकल एनालिसिस के ऊपर रिकॉर्डिंग अवेलेबल है। ऑप्शन बाइंग इंग्लिश हिंदी में है। इंग्लिश के अंदर आपको एक ये बेनिफिट मिलता है कि उसके अंदर मैंने लाइव ट्रेडिंग करके बताई है, तो वो चीज़ पे पूरे छः छः घंटे की कमेंट्री दो दिन करके हमने बताया है किस हिसाब से अगर आप नॉलेज को लगाएंगे तो उसके अंदर कैसे आपको बेसिकली ट्रेड करना चाहिए, तो ये देख सकते हैं। या फिर अगर आप नए हैं और आपको अभी टेक्निकल एनालिसिस समझना है और आपकी लर्निंग फास्ट करनी है तो हमारी टेक्निकल एनालिसिस सीरीज की ये वाली रिकॉर्डिंग भी ले सकते हैं। और अगर आप एकदम ही नए हैं तो मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे टेक्निकल एनालिसिस सीरीज बनाई हुई है, आप हमारी वो प्लेलिस्ट पे जाइए, वहाँ पे एट नो कॉस्ट आप अच्छे से समझ जाएंगे, वहाँ पे भी आप अपनी इजीली जर्नी शुरुआत कर सकते हैं और वहाँ पे भी मैंने अच्छे से दिया हुआ है सब कुछ। तो दोस्तों यहाँ पे ये सेल का फायदा ले सकते हैं, दो दिन के लिए ट्वेंटी परसेंट आपको ऑफ मिल जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं सेकंड काउंटर की। उषा मार्टिन हमारा फर्स्ट काउंटर है जो वीकली पे अच्छा लग रहा है, डेली पे फ्लैग है। पतंजलि की अब मैं बात करता हूं सेकंड काउंटर, इसका डेली चार्ट लगाते हैं और डेली चार्ट पे हमें एक रेक्टेंगल फॉर्मेशन दिखाई दे रही है। अब दोस्तों ये जो रेक्टेंगल फॉर्मेशन है विद हैवी वॉल्यूम, अच्छा सी टू एक्स वॉल्यूम है एवरेज, ये हमें दिखाई देती है। यहाँ पे टू एक्स एवरेज वॉल्यूम पे चौदह सौ पैंतीस ये लेवल अगर निकलेगा तो यहाँ पे ब्रेकआउट होगा और एक दिन के अंदर मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं ये जो सपोर्ट बना था आपका यहाँ पे ये रेजिस्टेंस बनते हुए दिखाई देगा, तो इमीडिएट लेवल पंद्रह सौ के दिखाई देंगे और इसके बाद पंद्रह सौ साठ के ये दो लेवल हमको दिखाई देते हैं पतंजलि पे अगर यहाँ पे एक ब्रेकआउट मिलता है तो। अभी ये जो दोनों काउंटर है, एक ब्रेकआउट काउंटर है प्योरली क्योंकि फ्लैग पैटर्न का ब्रेकआउट है, हालांकि वो भी कंसोलिडेशन में है, और पतंजलि जो है वो रिवर्सल काउंटर है जहां पे नीचे से ये एक बार रिवर्स करने की कोशिश कर रहा है। एक रेक्टेंगल फॉर्मेशन है, एक मिनी रेक्टेंगल आप इसको बोल सकते हो। बड़ा रेक्टेंगल को टाइम लगता है, लगभग बीस एक महीने का ये रेक्टेंगल है, लग रहा है ऊपर के साइड ये फाइनली निकलेगा। बायस जो है मार्केट को लेके वो माइल्डली पॉजिटिव ही है क्योंकि जो करेक्शन है ऐसा लग रहा है डिप वो आ गया है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा और जो PROMO CODE है वो मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया हुआ है, आप वहां से ले सकते हैं। एज यूजुअल अगर पसंद आया है तो आप जरूर लाइक करें हमारा वीडियो। नए हैं हमारे चैनल पे तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। Till then take care, I will meet you in the next video.